नमस्कार दोस्तों, मैं Gourav एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, Bihar Shikshak bharti 2020 बुरी खबर आई है। क्या दोस्तों ये बुरी खबर है, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये बुरी खबर सभी के लिए नहीं है, कुछ लोगों के लिए है, यानी कि कुछ स्टूडेंटों के लिए जो है ये बुरी खबर है, सभी लोगों के लिए बुरी खबर नहीं है। तो किन स्टूडेंटों के लिए बुरी खबर है ये जानने के लिए आप वीडियो पर पूरा बने रहिएगा। तो दोस्तों शिक्षक भर्ती 2020 पद जो है चौरानवे हज़ार है दोस्तों, और आवेदन की तिथि क्या है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। और दोस्तों ये जानकारी आपको मैं 100% सही देने वाला हूं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले कुछ दिन के पेपर में आया था, दो दिन पहले के पेपर में आया था कि 10 दिनों में चौरानवे हज़ार शिक्षकों की बहाली होगी शुरू। तो हाँ दोस्तों, ये बहाली तो शुरू होगी, लेकिन क्या आज निकलकर न्यूज़ आ रहा है और क्या बुरी खबर है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ था Bihar में डीएलएड और टीईटी पास कर सकेंगे अप्लाई। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो आप वीडियो को देख लीजिएगा, आप देख सकते हैं उस वीडियो का थंबनेल दोस्तों मैंने यही डाला था, Bihar Shikshak bharti 2020 आखिरकार आई गई vacancy और पद दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि चौरानवे हज़ार पद है। तो दोस्तों इस वीडियो को जाकर आप देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ और बात करते हैं कि क्या आज की बुरी खबर निकल कर आ रही है। उससे पहले मैं दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप बेल्ट्रॉन डीईओ 2019-20 के पास आउट कैंडिडेट है तो उनके लिए बहुत बड़ी खबर निकल कर आई हुई है दोस्तों, और उनका वीडियो मैं कल शाम में बनाकर डाल दिया हूँ, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा क्योंकि वो वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज का मैं पेपर का कटिंग लेकर आ गया हूं और देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है डीएलएड के छात्र नहीं कर सकेंगे आवेदन। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सभी लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों कि जितने भी लोग डीएलएड किए हुए हैं सभी नहीं भर पाएंगे, कुछ लोग हैं। ये कुछ लोग क्या है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे दोस्तों पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि मैं स्टेट और साथ ही साथ दोस्तों सेंट्रल लेवल की सारी vacancy को कवर करता हूं और अगर उसका एग्जाम होने वाला होता है या रिजल्ट आता है तो उसका भी अपडेट लेकर मैं आपके लिए सबसे पहले आता हूँ। तो दोस्तों इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों आज की खबर को हम लोग देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है कि डीएलएड के छात्र नहीं कर सकेंगे आवेदन, तो वो कौन से स्टूडेंट हैं जो नहीं कर सकेंगे। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ये आज के पेपर में हिंदुस्तान के पेपर में आया है और देख सकते हैं दोस्तों ये Bhagalpur के पेपर में छपा था। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं शिक्षकों की चौरानवे हज़ार पदों पर बहाली को लेकर जल्द प्रक्रिया शुरू होगी, लेकिन कोरोना के कारण उसमें Bhagalpur के डीएलएड के 500 छात्र, हाँ दोस्तों ये 500 छात्र के लिए है, 500 छात्र आवेदन नहीं कर सकेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे दे दिया गया है साफ साफ कि 500 छात्र जो है आवेदन नहीं कर सकेंगे। और जैसे ही दोस्तों आप आगे बढ़िएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है कि राज्य भर के प्रारंभिक विद्यालय में शिक्षकों की बहाली होगी। इसके लिए प्रक्रिया 2019 में ही शुरू हो गई थी, लेकिन डीएलएड के छात्रों को भी इसमें मौका मिलना चाहिए कि मांग को लेकर कुछ लोगों ने केस कर दिया था। देख सकते हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया है बहुत बार कि जो है डीएलएड वाले छात्रों को मौका नहीं दिया गया था क्योंकि उनका जो है 18 महीने का कोर्स था, तो और वो लोग केस कर दिए थे और केस उन लोगों के पक्ष में आया था, मतलब कि वो लोग केस जीत गए थे और उसके बाद दोस्तों उन लोगों को फॉर्म भरने की अनुमति मिल गई है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि निर्णय के अनुसार यह लोग आवेदन तो कर सकेंगे, लेकिन Bhagalpur के 2018-2020 सत्र के 3 कॉलेज, हाँ दोस्तों ये सिर्फ 3 कॉलेज के लिए है, 3 कॉलेज के 500 छात्र आवेदन नहीं कर सकेंगे, डिग्री नहीं होने के कारण ये लोग आवेदन नहीं कर सकेंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपका भय जो है दूर हो गया होगा इस न्यूज़ को पढ़ने के बाद। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं शिक्षक भर्ती यहाँ पे शॉर्ट में दिया गया है, शिक्षकों की चौरानवे हज़ार पदों पर बहाली प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। तो दोस्तों 10 दिन के अंदर, जैसा कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि 10 दिन के अंदर जो है इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और पूरे 3 माह में, हाँ दोस्तों 3 महीने में नियुक्ति कर दी जाएगी, मतलब कि ज्वाइनिंग भी आपको मिल जाएगी। अब इन नए छात्रों को दोबारा बहाली का रहेगा इंतजार, मतलब कि जो 500 छात्र हैं 3 कॉलेज के Bhagalpur के, उनको अब दोबारा इंतजार रहेगा कि कब vacancy आ गई और कब हम लोग फॉर्म भरेंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल ही हो। तो दोस्तों अगर आपको इस पेपर का कटिंग पढ़ना है तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, टेलीग्राम का लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही है। जाते जाते मैं फिर से आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हुई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।